Hello and welcome to our YouTube channel J K service X Y Z. तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ रिगार्डिंग Parvaaz qualifying test जो रिसेंटली कंडक्ट किया गया। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ Expected cutoff डिस्कस करने वाला हूँ। तो लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे सबसे पहले आप, आपको अपडेट्स हम प्रोवाइड करते हैं रिगार्डिंग ऑल एग्जाम्स। वीडियो को लाइक भी कीजिए और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो इसमें हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। तो मैं आपके कुछ पोल हमने जो टेलीग्राम ग्रुप में करवाया था, उसके बाद कुछ कमेंट्स भी आए जो हमने एक वीडियो प्रीवियस वीडियो इस पे बनाया था, तो वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, वो भी आपको मैं दिखाऊँगा। तो उसके बाद हम Expected cutoff डिटरमाइन कर सकते हैं कितना रह सकता है। दिस इज़ ओनली एक्सपेक्टेड, ये हंड्रेड परसेंट नहीं है, इट इज़ ओनली एक्सपेक्टेड। तो अगर हम सबसे पहले देखेंगे ये एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था फॉर सिविल सर्विस कोचिंग के लिए। तो अगर हम क्वेश्चंस की बात करेंगे तो total number of questions were hundred question इसमें थे। तो पर क्वेश्चन जो मार्क्स थे दैट वायर थ्री, तो टोटल मार्क्स जो थे दैट वायर थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड में मार्क्स थे इसमें। तो इसमें कोई रिजर्वेशन नहीं थी कि कोई एस सी एस टी का हो या और कोई कैटेगरी का, तो उनके लिए कोई रिजर्वेशन नहीं थी। तो इसमें thirty percent reservation for womens, womens के लिए तीस परसेंट रिजर्वेशन थी। दूसरी बात यह है कि ten percent reservation for previous prelims qualifier, जिन्होंने प्रीलिम्स का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था इससे पहले, तो उनके लिए टेन परसेंट की रिजर्वेशन दी गई थी इसमें। वुमेन्स के लिए थर्टी परसेंट और जो प्रीवियस प्रीलिम्स क्वालिफायर थे उनके लिए टेन परसेंट। तो आगे बढ़ते हैं। No reservation for S C S T, S C S T के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं थी इसमें। और, और एक ख़ास बात यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स एबसेंट थे, उन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया। तो हम कह सकते हैं कि उतनी ज़्यादा कैंडिडेट्स ने ये टेस्ट अटेंड नहीं किया, ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। उसके बाद अगर हम देखेंगे तो टोटल सीट्स जो है दैट और हंड्रेड सीट्स इसमें टोटल है। तो अब Expected cutoff पे आते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं, अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो आपको एक तो आपका जो डिग्री सर्टिफिकेट होगा ग्रेजुएशन की, वो आपको साथ लेनी है। दूसरी इनकम सर्टिफिकेट, और एक ख़ास चीज़ यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, वो ये है कि अगर किसी कैंडिडेट की सिलेक्शन होती है तो अगर वो चाहता कि अब मैं किसी जगह पे फंस गया हूँ, कोई काम है तो मैं एग्ज़िट करूँ, लेकिन उसके लिए उसे पेनल्टी देनी पड़ेगी। तो ये चीज़ आप ख़ास ख्याल जहन में ये चीज़ आप बिठा लें कि अगर आपको ज्वाइन करना है ये कोचिंग, अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो आपको सबसे पहले देखना है कि आप बिज़ी मत हो किसी और काम में, क्योंकि अगर आपने ये ज्वाइन किया एक बार तो अगर फिर छोड़ दिया तो आपके ऊपर पेनल्टी आपको देनी होगी फिर। ये आप ख़ास ख्याल रखेंगे इस बात का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, Expected cutoff कितना रह सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा। ये एक पोल हमने कंडक्ट करवाया था ऑन टेलीग्राम ग्रुप, जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, तो उसमें हमने ये पोल कंडक्ट किया गया था यहाँ पे। तो यहाँ पे जो 46 परसेंट लोग ऐसे थे जिन्होंने दिया 150 टू 200 को वोट, और 14 परसेंट ऐसे थे जो अबव 200 हम कह सकते हैं, और 20 परसेंट अबव 100 और 20 परसेंट एटी टू हंड्रेड। एक तो ये, इससे पहले हमने एक वीडियो भी बनाया था, तो कुछ कमेंट्स जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए 140, 170, 249, 126, 116, 140, 128, 126, 116, 184, 135, 138। तो ये कुछ कमेंट्स और भी कमेंट्स थे, लेकिन मैंने कुछ ही का स्क्रीनशॉट यहाँ पे लिया तो आपको मैंने दिखाया। तो अब मैं Expected cutoff पे आता हूँ। तो जैसा कि पोल भी कंडक्ट करवाया गया था और उस हिसाब से जो 150 टू 200 कैंडिडेट्स के जो मार्क्स आ रहे हैं वो 46 परसेंट थे। तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो वो भी इसी रेंज में लाई करता है ये कमेंट्स एक दो को छोड़ के। तो हम कह सकते हैं ये मेरी एनालिसिस है कि मैंने पोल कंडक्ट करवाया है, तो इस उस हिसाब से मैं आपको बताऊं जिस भी कैंडिडेट का 140 प्लस मार्क्स आ रहे हैं तो आपकी सिलेक्शन डन है। 140 प्लस मैं कह रहा हूँ, जिस भी कैंडिडेट के 140 मार्क्स हैं तो उसकी सिलेक्शन डन है। दूसरी बात यह है कि वुमेन के लिए रिजर्वेशन है, तो वो रिजर्वेशन 30 परसेंट है। तो ये बहुत बड़ा फैक्टर है फॉर वुमेन्स, क्योंकि ये एक अगर किसी वुमेन को 80 प्लस भी मार्क्स आते हैं तो वो अपने आप को सेफ समझे, क्योंकि 80 प्लस भी सेफ स्कोर रहेगा फॉर वुमेन्स, क्योंकि 30 परसेंट रिजर्वेशन है उनके लिए ख़ास तौर पे। तो 140 प्लस और 80 प्लस फॉर वुमेन। तो जिनकी 80 प्लस है वुमेन्स में तो गर्ल्स तो वो सिलेक्शन लिस्ट में आ सकते हैं। बाकी मेंस के लिए 140 प्लस मैंने यहाँ पे पोल भी देखा आपने खुद, तो 140 for for boys and 80 plus for girls, जिन भी जिन कैंडिडेट्स के भी आते हैं तो वो डन है। बाकी अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी J K service X Y Z. बाकी अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, गुड लक।